आज Vijayawada में चलो सचिवालय विरोध प्रदर्शन होने वाला है, लेकिन इससे ठीक पहले ही आंध्र प्रदेश की congress अध्यक्ष वाई एस शर्मिला ने खुद को पार्टी दफ्तर में पूरी रात बंद रखा। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? आखिर कौन सा खौफ है जो उन्हें परेशान कर रहा है लगातार? इसकी पूरी वजह बताएंगे इस वीडियो में। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का inkhabar में। बेरोजगार युवाओं और छात्रों की समस्याओं को लेकर Congress ने आंध्र प्रदेश की जगन मोहन रेड्डी की सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है। आंध्र प्रदेश congress अध्यक्ष वाई एस शर्मिला रेड्डी, जो कि सी एम जगन मोहन की बहन भी हैं, उन्होंने आज यानी कि गुरुवार को Vijayawada में चलो सचिवालय विरोध प्रदर्शन बुलाया है और इस प्रदर्शन से ठीक पहले खुद को उन्होंने Congress दफ्तर में बंद रखा। दरअसल हाउस अरेस्ट से बचने के लिए वाई एस शर्मिला रेड्डी ने पूरी रात पार्टी के दफ्तर में गुजारी। चलो सचिवालय विरोध प्रदर्शन से पहले नजरबंद किए जाने से बचने के लिए वाई एस शर्मिला ने रात को Vijayawada के Congress में जाने का फैसला किया और वो पूरी रात वहीं रहीं। उन्होंने राज्य सरकार से ये मांग की है कि वो पहले बेरोजगार युवाओं और छात्रों की समस्याओं का निदान करें। वहीं Vijayawada में आंध्र प्रदेश रत्न भवन में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने जानकारी दी है। बता दें कि उन्होंने कहा है कि C M Y S Jagan Mohan Reddy पिछले पाँच वर्षों में युवाओं, बेरोजगारों और छात्रों के महत्वपूर्ण मुद्दों का समाधान करने में पूरी तरीके से विफल रहे हैं। उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर भी लिखा है कि यदि हम बेरोजगारों की तरफ से विरोध प्रदर्शन का आह्वान करते हैं तो क्या हमें घर में नजरबंद करने का प्रयास किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि क्या लोकतंत्र में हमें विरोध करने का अधिकार नहीं है? क्या ये शर्मनाक नहीं है कि एक महिला होने के नाते मुझे घर की गिरफ्तारी से बचने के लिए, पुलिस से बचने के लिए खुद को Congress पार्टी के कार्यालय में रात गुजारने के लिए मजबूर करना पड़ा। साथ ही आपको बता दें कि उन्होंने आगे कहा है कि राज्य सरकार साथ ही आपको बता दें कि उन्होंने राज्य सरकार को भी निशाने पर लिया है। आगे उन्होंने कहा है कि क्या हम आतंकवादी हैं या असामाजिक ताकतें हैं, वो हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि सरकार हमसे डरती है, वो अपनी अक्षमताओं, असल सच्चाई को छुपाने के लिए लगातार कोशिश कर रही है। भले वो हमें रोकने की कितनी भी कोशिश करे, हमारे कार्यकर्ताओं को हर जगह रोके या हम उनके लिए बैरिकेड्स भी बांध दें, लेकिन बेरोजगारों की ओर से हमारा संघर्ष यहीं नहीं रुकेगा।